ऑलराइट गाइस, तो हम लोगों ने अपने बैकएंड के कोर्स में ऑलमोस्ट APIs को कंप्लीट कर लिया है। अब गाइस मैंने अपने हिसाब से APIs कंप्लीट कर लिया है आपको सिखाने के लिए, बट ये जो है वो एक्चुअली रियल बैकएंड APIs हम लोग बना रहे थे, इसीलिए हमने बहुत सारी APIs क्रिएट की। जैसे हम लोगों ने ब्लॉग को अपडेट करने की, कैटेगरी की, यूजर्स की, इन तमाम लॉगिन की एपीआई, रजिस्टर की एपीआई, सब कुछ कंप्लीट कर लिया। आप अपने हिसाब से, क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता कि हम आपके अकॉर्डिंग आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से प्रोजेक्ट बना रहे हो, तो आप अपने हिसाब से इन APIs को घटा बढ़ा लीजिएगा। एक्सेस मैंने देना सिखा दिया, आप एक्सेस को दे दीजिएगा। अब क्या बात आती है कि भाई हमारे पास एक प्रॉब्लम है कि हम APIs को डॉक्यूमेंट क्यों करें। तो इस वीडियो में हम लोग एपीआई को डॉक्यूमेंट करना सीखेंगे, बट सबसे पहले हम प्रॉब्लम सीख लेते हैं कि एपीआई को डॉक्यूमेंट करना क्यों ज़रूरी है। अब हम लोग जो एपीआई डॉक्यूमेंट करेंगे और प्रॉब्लम सीखने से पहले हम लोग बेसिकली एक टूल के बारे में सीख लेते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टूल है, और इसी टूल की हेल्प से हम लोग अपने APIs को डॉक्यूमेंट करेंगे, और वो है swagger. तो swagger हमें api documentation प्रोवाइड करेगा, मतलब सिंपल सा हम लोग ने जो APIs क्रिएट की हैं उनको हम लोग डॉक्यूमेंट कर पाएंगे swagger टूल की हेल्प से। अब swagger जो है वो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे सिर्फ api documentation के लिए ही नहीं यूज होता। swagger की हेल्प से हम लोग बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। जैसे अगर हम, ये है swagger की ऑफिशियल वेबसाइट, तो अगर हम यहाँ आए वाई swagger पे क्लिक करें तो आप देखो यहाँ पे API design, API development, API documentation, API testing, API mocking and virtualization, API governance, API monitoring, AP, open API and Swagger. ऐसे करके क्यों एपीआई यूज़ करें, क्यों आप swagger यूज़ करें, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसमें से हम लोग जो मतलब फीचर इस फ़ायदा उठाएंगे वो है api documentation. हम swagger टूल की हेल्प से एपीआई को डॉक्यूमेंट करना सीखेंगे। एंड क्यों सीखेंगे एपीआई डॉक्यूमेंट करना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो हम लोग सबसे पहले प्रॉब्लम समझ लेते हैं कि हमें क्यों सीखना ज़रूरी है एपीआई को डॉक्यूमेंट करना। तो सपोज हम लोग के पास यहाँ पे आ चुका है, ऑब्वियस सी बात है आ क्या चुका है, हम लोगों ने अपना spring boot का एप्लीकेशन क्रिएट कर लिया है। तो let us suppose this is our Spring Boot application, जहाँ पे हमने बहुत सारी APIs बना दी। ये हमारा spring boot एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन है और हम लोगों ने अपने spring boot पे बहुत सारी APIs बना ली। ये हैं सारे हमारे U R Ls, U R Ls. Now अब इस इन APIs को कंज्यूम कौन करेगा? ऑब्वियसली बात है कंज्यूमर या क्लाइंट बोले तो, क्लाइंट बोले तो मतलब यहाँ पे कोई क्लाइंट होगा। अब ये क्लाइंट सपोज एक रिएक्ट ऐप है, एक यहाँ पे हम ऐप बना देते हैं, this is only for understanding, this is only for समझिंग, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक रिएक्ट ऐप बना देते हैं। कोई ज़रूरी नहीं रिएक्ट ऐप इसको कंज्यूम कर रहा हो, हो सकता है यहाँ पे एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन हो वो उसे कंज्यूम कर रही हो, एंड्रॉयड एप्लीकेशन हो वो उसे कंज्यूम कर रही, या भाई हम लोग क्लाइंट मतलब हम पोस्टमैन से भी तो इन APIs को कंज्यूम कर रहे थे अपने डेटा लेने के लिए, तो ये कम्युनिकेशन होगा। बट आप एक चीज़ सोचे हैं कभी कि आपने यहाँ पे बहुत सारे URLs बना दिए, N number of URLs create कर दिए हैं, बट दिक्कत वाली बात क्या है यहाँ पे कि कौन सा यूआरएल, इसमें कितने यूआरएल हैं, इसमें इसमें कितने यूआरएल हैं, वो रिक्वेस्ट में क्या ले रहे हैं, उनका मेथड, एचटीटीपी मेथड क्या होगा, रिस्पॉन्स में आपको क्या मिल रहा है, ये सब चीज़ें कैसे क्लाइंट को पता चलेगी। मतलब यहाँ जो डेवलपर होगा, इसे डेवलप कर रहा होगा, उसको कैसे पता चलेगा ये सब? तो ये पता चलेगा with the help of API documentation. हम एपीआई को यहाँ पे डॉक्यूमेंट कर देंगे तो जो हमारी प्रॉब्लम है कि हम फ्रंट एंड डेवलपर को कैसे बताएंगे। फॉर एग्जाम्पल कितनी APIs हैं, कितनी APIs हम लोग ने डेवलप की, how many, how many, वो कौन कौन सी APIs हैं, कौन कौन सी APIs आपने डेवलप की हैं, विच APIs आपने डेवलप की हैं, विच APIs, एंड आपने उनका मेथड क्या है, एचटीटीपी मेथड कौन सा है, किस पे ऑपरेट करनी है, रिक्वेस्ट में वो कौन सा डेटा ले रही हैं, एंड इवन रिस्पॉन्स में वो कौन सा डेटा आपको भेज रही है, ये सारी इन्फॉर्मेशन कैसे पता चलेंगी भाई आप आपके फ्रंट एंड एप्लीकेशन डेवलपर को। तो हम क्या करेंगे, हम लोग प्रॉपर इन APIs का, इन यूआरएल का या इन APIs का प्रॉपर डॉक क्रिएट करेंगे, डॉक, और यही डॉक हम लोग प्रोवाइड करा देंगे अपने किसको, अपने यहाँ फ्रंट एंड डेवलपर्स को, जिनकी हेल्प से फ्रंट एंड डेवलपर्स क्या कर सकते हैं, अपने APIs डॉक्स को पढ़ करके और उन APIs को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उनको ये सारी चीज़ें पता चलने वाली है, ये सब चीज़ें पता चलने वाली हैं। सो I think आपको समझ में आ गया होगा। एक छोटी सी प्रॉब्लम है और डॉक्यूमेंटेशन से ऑब्वियसली बात है, हम लोग को पता है कि जब भी हम कोई काम करते हैं तो ऑब्वियसली बात है कि हमें उसका डॉक्यूमेंटेशन करना चाहिए, जिससे कि हम लोग भी चीज़ों को समझ सकें। तो अगर एक मोटा मोटा बोलें तो ये समझने के लिए ही है, फॉर अंडरस्टैंडिंग, समझने के लिए ही है, जिससे कि क्योंकि हम लोगों ने बनाया भाई, अब जो फ्रंट एंड का बंदा है वो हमारे बैक एंड में आकर के यहाँ पे आकर के घुस के तो कोड में देखेगा नहीं कि आपने कौन सा मेथड बनाया, क्या यूआरएल रखा है, रिक्वेस्ट मैपिंग में आपने कौन सा मेथड यूज़ किया, गेट पोस्ट की, और वहाँ पे आपने डेटा यूआरएल में ले रखा है कि जेसन के फॉर्मेट, वो यहाँ पे घुस के तो देखेगा नहीं। ऑब्वियसली बात हम कुछ रीडेबल फॉर्मेट में उसका डॉक्यूमेंटेशन प्रोवाइड कर सके, और वही हम लोग करने वाले हैं with the help of Swagger. तो swagger एक टूल है जिसकी हेल्प से हम लोग एपीआई डॉक्यूमेंट करेंगे, एंड swagger हमें एक यूआई भी प्रोवाइड करेगा, उसकी हेल्प से हम लोग वो यूआई हम लोग अपने क्लाइंट को प्रोवाइड कर देंगे, क्लाइंट हमारी APIs को कंज्यूम कर पाएगा अच्छे से समझ करके। अब चलिए इंप्लीमेंट करते हैं swagger को एंड देखते हैं हम अपने spring boot में कैसे इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, बट यहाँ पे कुछ भी नहीं है। spring boot में सब ऑटोमेटिक पक्की पकाई ही रहे आप रख सकते हो। That mean simple से ही हम डिपेंडेंसी लगाएंगे एंड डिपेंडेंसी लगाने के बाद इनेबल हो जाएंगे ऑटो कॉन्फ़िगरेशन, सब कुछ ऑटो कॉन्फ़िगरेशन कर देगा। आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना होगा, आपको चीज़ों को कस्टमाइज करना होगा। तो गाइस हम लोग आ गए हैं अपने प्रोजेक्ट में, यहाँ पे एस टी एस में, और हम थोड़ी देर के लिए अपने प्रोजेक्ट बंद करेंगे जिससे कि हमें डिपेंडेंसी लगानी है। डिपेंडेंसी लगाने पे हमें बहुत सारी चीज़ें बिल्ड करनी है, प्रोजेक्ट को बिल्ड करना है, तो इसलिए हम लोगों ने अपने प्रोजेक्ट को बंद कर दिया। अब हम लोग गाइस क्या करेंगे, ध्यान से आप देखिएगा। सबसे पहले हम आएंगे और एक डिपेंडेंसी लगाएंगे अपने पॉम डॉट एक्सएमएल में। तो हम यहाँ पे पॉम डॉट एक्सएमएल हमारी, अब डिपेंडेंसी कौन सी होगी, हम लोग गूगल पे आएंगे, यहाँ पे सर्च करेंगे spring fox, spring fox स्प्रिंग फॉक्स बूट स्टार्टर, ठीक है। ये डिपेंडेंसी हमारी हेल्प करेगी swagger थ्री को लगाने के लिए। तो मैं swagger थ्री यूज़ करूँगा। ऑब्वियसली बात ये जो इसका वर्जन यूज़ करूँगा वो swagger थ्री होगा। एंड यहाँ पे आऊँगा जो Maven repository dot com open होगा। आ, ये वाली डिपेंडेंसी बेसिकली मुझे चाहिए आईओ डॉट, जिसका ग्रुप आईडी है I O dot spring fox and artifact ID है spring fox dash boot dash starter version three point zero. तो हम ये वाली डिपेंडेंसी लेंगे एंड हम लोग अपने पॉम डॉट एक्सएमएल में चिपका देंगे। कहाँ चिपकाएंगे भाई? ऑब्वियस सी बात है, हमें डिपेंडेंसीज टैग के अंदर चिपकाना है, डिपेंडेंसी के पैरेलल में। तो वैलिडेशन के नीचे आ जाते हैं एंड यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, चिपका देते हैं, इसको फॉर्मेट कर लेंगे एंड सेव कर देंगे। एंड हम देखेंगे तो बिल्डिंग यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी। बिल्डिंग कंप्लीट हो जाते हैं, उसके हो जाती है, उसके बाद हम लोग देखते हैं कुछ कॉन्फ़िगरेशन अगर करनी है तो करनी है, अदरवाइज हम लोग देखते हैं कि इसने हमें प्रोवाइड क्या किया है, कैसे और कैसे हम लोग इसको यूज़ करेंगे। तो चलिए पहले वेट कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग इसको देखते हैं। तो गाइस यहाँ पे हमारा बिल्ड कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग यहाँ पे एक अपने कॉन्फ़िगरेशन वाले क्लास में आते हैं और यहाँ पे हम लोग इनेबल कर देते हैं अपनी वेब एम बी सी को। तो हम यहाँ एनोटेशन यूज़ कर लेंगे, enable web enable web M B C, ये वाला एनोटेशन यूज़ कर लेंगे हम अपनी इनेबल करने के लिए वेब एम बी सी कॉन्फ़िगरेशंस को। उसके बाद हम एक यू आर एल अलाउ करेंगे अपने स्प्रिंग सिक्योरिटी से, वो भी स्प्रिंग सिक्योरिटी कॉन्फ़िग से ही होगा, ठीक है। हम अलाउ करेंगे यू आर एल को, एक यू आर एल चाहिए, ठीक है। देखिए कौन सा हम लिखेंगे, आंट मैचर, आंट मैचर, और हम यू आर एल जो अलाउ करेंगे that is V three, version three हम लोग यूज़ कर रहे हैं। एंड यू आर एल होगा A P I dash doc docs and हम इसको कर देंगे परमिट। तो हम इसको स्ट्रिंग है तो हम डॉट परमिट ऑल, ठीक है, एंड दैट्स इट. हम इस वाले यू आर एल को अलाउ कर दिए, परमिट कर दिए हैं अपने स्प्रिंग सिक्योरिटी, दैट मीन्स हम इसको सिक्योर नहीं करना चाह रहे हैं और हम अपने एप्लीकेशन को रन कर लेंगे। इससे फ़ायदा क्या होगा, सो, बस एक सेकंड इसको स्टॉप करते हैं और हम अपने मेन एप्लीकेशन को रन करते हैं। राइट क्लिक करके रन एज जावा एप्लीकेशन कर देंगे। इससे फ़ायदा क्या होगा कि हम इस यू आर एल को यूज़ कर पाएंगे और इस यू आर एल में हमें सारे डॉक्स मिल जाएंगे एज अ जेसन। और हमने अभी तक कुछ कॉन्फ़िगरेशन नहीं किया, सिर्फ ऐड किया है और स्प्रिंग इनेबल वेब एमवीसी किया और ये वाला यू आर एल अलाउ किया। अब चलिए इसको एक्सेस करते हैं। तो हम लोग ओपन कर लेते हैं अपना यहाँ पे पोस्टमैन एंड यहाँ पे हम लोग बना लेते हैं एक, एक नया रिक्वेस्ट, ठीक है, ऐड रिक्वेस्ट, एंड इसका नाम दे देते हैं swagger api टेस्ट, ठीक है, एंड यू आर एल डाल देते हैं अपना जो कि है V three slash A P I dash dash docs.
ठीक है, and get mapping and send पे क्लिक करेंगे। सो आप देखोगे आपको बहुत सारी APIs यहाँ पे मिल जाएंगी। एंड इन APIs में आपने जो APIs बनाई है उनकी पूरी पूरी क्या है डिटेल कह सकते हो। जैसे आपके एपीआई का टाइटल ये है, डिस्क्रिप्शन ये है, टर्म्स ऑफ सर्विसेज ये है, कॉन्टैक्ट ये है, लाइसेंसिंग ये है, एंड सर्वर का यूआरएल ये है, उसका डिस्क्रिप्शन क्या है, टैग्स वगैरह मिल जाएंगे एंड बहुत सारे मिल जाएंगे। बट ये अभी हमारे लिए नहीं है। अगर हम इसका अपना अलग से बनाना चाहें फ्रंट एंड तो हम इन APIs को यूज़ करके बना सकते हैं। तो हमें क्या चाहिए, हमें एक ऐसा बना बनाया डॉक्यूमेंटेशन चाहिए जो swagger प्रोवाइड करता है, एंड swagger प्रोवाइड करता है in the form Swagger API। तो उसको करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, हम लोग को थोड़ा सा चेंजेस कह सकते हो कि करने पड़ेंगे। चेंजेस कैसे करने पड़ेंगे, जो हम लोगों ने यहाँ पे लगाया है यूआरएल अलाउ किया है। सो आप देखो कौन सा यूआरएल अलाउ किया हम लोगों ने। इसको भैया पहले हम लोग अपने फॉर्मेट में कर लेते हैं जिससे हमें चीज़ें समझ में आए, ठीक है। सो हम लोगों ने यहाँ पे अलाउ कर रखा है हाँ, ये वाला URL V three dash A P I doc, पक्का गुड। एंड हाँ ये वाला यूआरएल। तो हमें कुछ और यूआरएल्स अलाउ करने पड़ेंगे swagger ui को यूज़ करने के लिए। अब वो कौन से यूआरएल हैं, देखिए हम लोग क्या करते हैं यार, हम लोग आते हैं इस क्लास में एंड यहाँ पे हम लोग एक एरे बना लेते हैं पब्लिक स्टैटिक फाइनल, एंड यहाँ पे हम पब्लिक अंडरस्कोर यूआरएल्स, ये एरे होगी एक जो कि स्ट्रिंग टाइप की होगी। तो हम यहाँ पे स्ट्रिंग एरे बना लेते हैं एंड इस एरे में सारे यूआरएल्स डाल देंगे, ठीक है। एंड फिर हम ये एरे ही यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है, अलग अलग रखने से बढ़िया। देखो मैं क्या कहने वाला हूँ, मैं कहने वाला हूँ ये चीज़ भी हम लोग कॉपी कर लेते हैं यहाँ पे इस एरे में, as simple as that. And ये चीज़ भी कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, गुड। एंड then हम लोग ये दोनों हटा के, मतलब यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये दोनों हटा के एंड यहाँ पे हम लोग dot ant matcher and ant matcher में हम लोग पब्लिक यूआरएल डाल देंगे एंड then हम लोग परमिट कर देंगे। तो इससे क्या होगा, इससे ये फ़ायदा होगा कि हम जितने भी यूआरएल्स यहाँ रखेंगे वो सारे पब्लिक हो जाएंगे। एंड इवन आप इसको चेक भी कर सकते हो कि ये वर्क कर रहा है कि नहीं वर्क कर रहा है, ठीक है। सो ये हमारा वर्क कर रहा है, इसमें कोई इशू नहीं है। लेकिन हम लोग को यूआरएल कौन कौन से हैं जो अलाउ करने हैं, इंपॉर्टेंट यूआरएल हैं। अब भाई देखते हैं कौन कौन से यूआरएल्स हैं। तो हम यहाँ पे वापस आएंगे एंड यहाँ पे हमारे पास जो दो यूआरएल हैं उसी के नीचे हम कुछ और यूआरएल्स को ऐड करेंगे कॉमा लगा के। सबसे पहला हम यहाँ पे ऐड करेंगे that is slash swagger resources, swagger underscore resources, ठीक है, याद रखिएगा स्पेलिंग बस आपकी सही होनी चाहिए। उसके बाद हम यहाँ पे रखेंगे swagger UI slash swagger Dash E Y and then dash के बाद सारे इसके यूआरएल पैटर्न्स मतलब सब चीज़ अलाउ कर देंगे swagger ui के बाद वाली चीज़। एंड हमें वेब जार्स को भी अलाउ करना है तो हम यहाँ पे लगाएंगे वेब जार्स को भी हम अलाउ कर देंगे। इसके बाद सब कुछ वेब जार्स के बाद सब कुछ। एंड हम क्या करेंगे, ये API v3 की जगह v2 को यूज़ करेगा swagger ui, तो हम यहाँ पे v3 के साथ साथ v2 API docs को भी अलाउ कर देंगे। ये हम कुछ URLs, इसमें से कौन कौन से URLs हैं आप देखो। सबसे पहला ये तो हम लोग का जो हम लोग का ऑथ वाला URLs था वो उसको, और ये इंपॉर्टेंट है v3 API docs को जेसन में एक्सेस करने के लिए v2 use करेगा swagger ui, and साथ ही साथ में swagger ui के बाद का सारी चीज़ अलाउ करनी है, swagger रिसोर्सेज के बाद की सारी चीज़ अलाउ करनी है, एंड वेब जार्स के बाद की सारी चीज़ अलाउ करनी है। बस इतना करने के बाद हम लोग को क्या करना है, हम लोग अपना जेसन वाला डॉक्यूमेंटेशन तो यूज़ ही कर पाएंगे, साथ ही साथ में हम लोग अगर हम आ जाएं अपने गूगल क्रोम पे और यहाँ पे हम लोग अपना URL type करें अपने प्रोजेक्ट का H T T P S colon slash slash local east colon nine zero nine zero and then slash swagger dash E Y dash index dot H T M L enter कर दें। सो आप देखोगे आपको यहाँ पे API documentation मिल जाएगी। बाय डिफॉल्ट swagger ui आपको सारी चीज़ दे देगा, इवन जितने भी आपने ऑथ कंट्रोलर्स बना रखे हैं, हाँ, आपने लॉगिन रजिस्टर के दो APIs बना रखे हैं, इवन सब कुछ ही प्रोवाइड करेगा, ठीक है। एंड आप यहाँ पे कैटेगरी कंट्रोलर हम लोगों ने बना रखे थे, कैटेगरी कैटेगरी में सारी चीज़ें हम लोगों ने बना रखी हैं, कमेंट कंट्रोलर में सब कुछ बना रखा है, पोस्ट कंट्रोलर में इतनी सारी APIs बना रखी हैं, यूज़र कंट्रोलर में इतनी सारी APIs बना रखी हैं, इवन स्कीमा भी ये हमें प्रोवाइड कर रहा है। सो आप देखो कितनी सारी चीज़ें बढ़िया चीज़ें प्रोवाइड कर रहा है। अब ये यहाँ से आप ट्राई आउट भी कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोगों ने सारी गेट APIs अलाउ कर रखी हैं, तो suppose we want to get all the categories, तो हम यहाँ पे ट्राई आउट करेंगे एंड एग्जीक्यूट करेंगे। सो आप देखोगे यहाँ पे आ, यहाँ पे कैटेगरीज मिल रही हैं एंड ये एक एरे है जिसमें दो कैटेगरीज हमें मिल रही हैं। इवन आप क्रिएट नहीं कर पाओगे क्योंकि हम लोगों ने पोस्ट की API अलाउ नहीं कर रखी, गेट की API अलाउ कर रखी है, ठीक है। सारी गेट की APIs अलाउ कर रखी हैं, जैसे कमेंट्स, किसी पोस्ट के कमेंट्स को हम निकाल सकते हैं, इवन हम लोग इमेज भी यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। एंड मीन्स गेट की API सारी हम सारे यूजर्स को निकाल सकते हैं। आप देखो यहाँ पे ट्राई आउट अगर हम यूज़ करें तो यूज़ करें तो एग्जीक्यूट करें तो हमारे पास देखो सारे यूज़र्स यहाँ पे हैं, पासवर्ड इवन हैज़ में आ रहा है, कोई इशूज़ नहीं, ठीक है। इवन हमारे यूज़र्स के रोल्स भी आ रहे हैं। तो ये ये API documentation हमारा मिल गया है प्रोजेक्ट में, तो हम ये URL provide कर सकते हैं अपने फ्रंट एंड वाले बंदे को कि भैया ये हमारे डॉक्यूमेंटेशन है, आप इसको देख करके यूज़ कर लो। एंड इसमें सब कुछ दिया गया है कि आपको बॉडी रिक्वेस्ट में क्या भेजना है, आपको रिस्पॉन्स में क्या मिलेगा, आपको URL में कुछ भेजना है क्या। जैसे फॉर एग्जांपल URL वाला देखते हैं, URL में जैसे कमेंट आईडी भेजनी तो यहाँ पे एक बॉक्स है, अगर आप ट्राई आउट करोगे तो आप कमेंट आईडी में लिख पाओगे। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। बहुत बढ़िया चीज़ है डॉक्यूमेंटेशन, आपको डॉक्यूमेंटेशन करने की ज़रूरत नहीं है, ये डॉक्यूमेंटेशन अपने आप हो जाएगी। लेकिन इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल let suppose हमें ये कस्टमाइज़ करना है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे कस्टमाइज़ करके भेजनी है, तो ये टाइटल है, बेसिकली डिस्क्रिप्शन है, ये सब चीज़ कस्टमाइज़ करनी है।
तो हम लोग कस्टमाइज करने के लिए ऑब्वियस ही बात है कि हम कॉन्फ़िगरेशन कॉन्फ़िगरेशन क्लास बनाएंगे, उस क्लास में हम लोग कस्टमाइज करेंगे। कैसे? फॉर एग्जांपल अगर हम लोग को ये चीज़ कस्टमाइज करनी है तो हम एक क्लास बना लेंगे, अपने कॉन्फ़िग में राइट क्लिक करेंगे, new and that is a class, ना हम नाम देंगे इसका swagger config, swagger config, and यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे at the rate configuration, configuration, and इसके अंदर हम सारे के सारे कॉन्फ़िगरेशन एंड बीन, जो भी बीन होगी हम लोग वो कॉन्फ़िगर करेंगे। तो अब देखो swagger कॉन्फ़िगरेशन, swagger की जितनी भी कॉन्फ़िगरेशन करनी है या करना होता है वो एक डॉकेट क्लास की हेल्प से होता है। तो हम लोग यहाँ पे डॉकेट क्लास को एज अ बीन रिटर्न करेंगे एक मेथड से, ठीक है। देखिए कैसे हम लोग एक मेथड बना लेंगे पब्लिक, एंड ये डॉकेट क्लास को रिटर्न कर रहा होगा, डॉकेट जो कि आ रहा है। अब देखो यहाँ पे spring fox dot documentation dot spring dot docket, ये रहा spring dot web dot plugins dot docket यहाँ से आ रहा है, ये उसका पूरा पैकेज है, ठीक है। एंड इसका आप कुछ भी नाम दे सकते हो, सपोज एपीआई नाम दे दो, ठीक है। एंड यहाँ से हमें डॉकेट रिटर्न करना है, डॉकेट रिटर्न करना, लेकिन अभी बहुत सारा खेला है। जब हम डॉकेट का ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो हमें बहुत सारी चीज़ें पास करनी होगी। जैसे फॉर एग्जांपल हम यहाँ से रिटर्न करते हैं, रिटर्न न्यू डॉकेट, हम डॉकेट का ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो आप देखो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ पास करनी है, डॉक्यूमेंटेशन टाइप वगैरह पास करना है, इवन आपको हाँ डॉक्यूमेंटेशन टाइप पास करना है, तो हम कहेंगे जो हमारा डॉक्यूमेंटेशन टाइप है डॉक्यूमेंटेशन डॉट swagger टू कर देते हैं, ठीक है, swagger टू, यहाँ पे swagger थ्री नहीं था तो इंटरनली डॉकेट swagger टू को यूज़ करेगा। आप ओ ए एस अंडरस्कोर थर्टी भी यूज़ कर सकते थे। एंड then हम लोग लगाएंगे यहाँ डॉट, एंड डॉट के बाद हम यूज़ करेंगे ए पी आई इन्फो। हम ए पी आई इन्फो में यहाँ पे अपनी सारी इन्फॉर्मेशन देंगे। अब ये इन्फॉर्मेशन आएगी कहाँ से, ठीक है, सपोज ये इन्फॉर्मेशन आ रही, फॉर एग्जांपल ये इन्फॉर्मेशन आ रही गेट इन्फो से, बस मैंने ये मेथड बना दिया। अभी इस, इस मेथड को हम लोग को बनाना पड़ेगा, तो इस, हम लोग ऐसा अज्यूम करेंगे कि हमारी जो इन्फॉर्मेशन आ रही है वो इस मेथड से आ रही है। अभी इसको बनाएंगे हम लोग, सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई। Then हम लोग यहाँ पे करेंगे सेलेक्ट, ओके ओके सो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे सेलेक्ट, तो डॉट सेलेक्ट। सो पहले हम लोग क्या करते हैं, इसको कंप्लीट कर लेते हैं, गेट इन्फो वाला मेथड कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। इसको हम लोग क्रिएट कर लेते हैं गेट इन्फो मेथड, ठीक है, जो कि एपीआई इन्फो रिटर्न कर रहा है। एंड यहाँ से हम लोग रिटर्न करेंगे अपना एपीआई इन्फो, ठीक है। यही मेथड यहाँ पे यूज हुआ। अगर अब हम कॉल करें यहाँ सेलेक्ट तो कॉल हो जाएगा, पता नहीं पहले क्यों नहीं कॉल हो रहा था, ठीक है। तो अभी इसको हम कंप्लीट करेंगे, पहले यहाँ पे कंप्लीट कर लेते हैं डॉट सेलेक्ट, एंड सेलेक्ट के बाद हम लोग लगाएंगे ए पी आईज, ई वायरल्स यहाँ पे हम देंगे और हम सारे ई वायरल्स दे देंगे। तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे request handler selector dot any, request handler selectors handler handler selectors dot any, सारे मैं सारे सब चीज़ दे दे रहा हूँ, एनी मतलब सब कुछ दे रहा हूँ। फिर हम यूज़ करेंगे यहाँ पे पाथ्स, सारे पाथ्स। तो अगर आपको पर्टिकुलरली किसी पाथ वाथ का देना है तो वो सब कॉन्फ़िगर कर सकते हो, बट यहाँ पे सिर्फ मैं पाथ एंड पाथ में भी मैं एनी दे दूंगा, and that is path selector, path selector, path selector dot any. तो मैंने दोनों में एनी दे दिया, ठीक है, APIs में भी और पाथ्स में भी एनी दे दिया। एंड then हम बिल्डर यूज़ कर लेंगे फॉर बिल्डिंग डॉकेट, तो हमारा यहाँ पे डॉकेट बिल्ड हो गया। तो आपको ये चीज़ यूज़ करनी है, आपको न्यू डॉकेट क्लास में सबसे पहले ऑब्जेक्ट बनाना है, and then API info call करनी है। एपीआई, एपीआई इन्फो में आपको अपनी सारी एपीआई इन्फॉर्मेशन दे देनी है, देन सेलेक्ट यूज़ करना है, एंड then APIs में APIs प्रोवाइड करनी, बट मैंने यहाँ पे सारी APIs प्रोवाइड कर दी, एनी सब कुछ प्रोवाइड कर दिया। एंड देन मैंने यहाँ पे पाथ्स में सारे selectors dot any path provide कर दिया, देन बिल्ड कर दिया, तो हमारा ऑब्जेक्ट बिल्ड हो जाएगा। अब यहाँ पे एपीआई इन्फॉर्मेशन हमें स्टोर करनी है, तो हम यहाँ ऑब्जेक्ट बनाएंगे एपीआई इन्फो की, एंड इसके अंदर आप देखो बहुत सारी चीज़ें पास करनी, title, description, version, terms of service, URL, contact, and then license and license URL, ये सब चीज़ प्रोवाइड करना है, तो हम बारी बारी से प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम देंगे यहाँ पे, अ, टाइटल, तो हम यहाँ पे दे देंगे Backend Course, एंड उससे पहले हम देंगे blogging, blogging application, appli application, backend course, ठीक है, Backend Course. एंड बस उसके बाद हम लोग यहाँ पे डिस्क्रिप्शन एंड लिख देते हैं, अ, स्ट्रिंग में, अ, this project is develop, developed, developed by Learn Code with Durgesh, Learn Code with Durgesh, and then उसके बाद हम लोग वर्जन प्रोवाइड करेंगे यहाँ पे, दैट इज़ अ स्ट्रिंग, तो हम देंगे सपोज 1.0 है, 1.0, एंड देन उसके बाद हम लोग प्रोवाइड करेंगे टर्म्स ऑफ सर्विस, तो हम यहाँ बस ऐसे लिख देते हैं टर्म्स ऑफ सर्विस, आप अपने हिसाब से टर्म्स ऑफ सर्विस प्रोवाइड कर दिए। एंड देन उसके बाद हमें देना है कॉन्टैक्ट, तो हम यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे new contact, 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 and हम यहाँ पे देंगे कॉन्टैक्ट में सबसे पहले नाम दे देंगे, तो हम दे देंगे दुर्गेश, एंड देन हम यहाँ पे ईमेल आईडी दे देंगे, and that is learn code with Durgesh at the rate Gmail dot com. And then हम लोग कॉन्टैक्ट में, ओके, सो ये हमारी बेसिकली वेबसाइट है, तो हम यहाँ पे वेबसाइट ईमेल आईडी बात ये वाली है ईमेल आईडी, तो हम ये वाली ईमेल आईडी रखेंगे एंड वेबसाइट दे देंगे यहाँ पे H T T P S slash colon colon slash slash learn code with Durgesh dot com. Done done done, ठीक है। अब आ जाते हैं यहाँ पे और हमें दो चीज़ें और पास करनी है, दो क्या तीन चीज़ें पास करनी है, that is license of API, तो हम यहाँ पे दे देंगे लाइसेंस ऑफ एपीआई स्ट्रिंग में कुछ भी लाइसेंस वगैरह है या यूआरएल है या लाइसेंस हम दे देंगे, तो मैं देंगे लाइसेंस of APIs and then हम लोग यहाँ दे देंगे API लाइसेंस यूआरएल है, अपने API लाइसेंस का यूआरएल, जो भी यूआरएल है आप दे दीजिए, L I C E N C URL, जो यूआरएल है दे दीजिए। एंड देन हम यहाँ पे प्रोवाइड कर देंगे कलेक्शन एक प्रोवाइड करना है तो हम यहाँ पे कलेक्शंस डॉट या collections dot empty empty list, खाली लिस्ट दे देंगे, ठीक है। सो हमारा ये वाला बन गया ऑब्जेक्ट। इसमें कुछ नहीं है, यहाँ से जो ऑब्जेक्ट है ये एपीआई इंफॉर्मेशन, उसमें सिर्फ इंफॉर्मेशन स्टोर है बस। एंड लास्ट वाला जो लिस्ट था वो बेसिकली वेंडर एक्सटेंशन है बस। अब ये डॉकेट क्लास इस इन इस वाली एपीआई इंफॉर्मेशन को यहाँ पे यूज़ कर लेगी for these APIs and paths. So इतना काम करने के बाद हम अपने एप्लीकेशन को रिस्टार्ट करेंगे और आप देखोगे कमाल की चीज़, जो भी हम लोगों ने कॉन्फ़िगरेशंस की है वो सारी कॉन्फ़िगरेशन अप्लाई मतलब चल जाएंगी with the help of this docket. For that एक चीज़ मैंने यहाँ मिस कर दिया, इसको हम बना देंगे एज अ बीन, जिससे फ़ायदा ये होगा कि ये बीन ऑटो इंजेक्ट हो जाएगी कहीं भी इस, अगर spring boot को ज़रूरत होगी, और ऑब्वियसली ज़रूरत होगी क्योंकि इसी का क्या यूज़ कर रहा है, इसी का spring boot यूज़ तो कर रहा है काम करने के लिए, ठीक है। सो हम लोग ठीक है एंड चलते हैं, ये हमारा एप्लीकेशन रीरन हो जाए, उसके बाद हम लोग आते हैं अपने यहाँ पे एंड इसको रीरन करते हैं, लेट्स सी। सो आप देखोगे हमारा परफेक्टली सारे कॉन्फ़िगरेशन हो चुके हैं। आप देखो यहाँ ब्लॉगिंग ऐप एप्लीकेशन आ गया, Backend Course आ गया, एंड आप देखो यहाँ पे बेस यूआरएल हमारा लिखा है, this project is developed by Learn Code with Durgesh and terms of service. Even website पे हमारी यहाँ पे अगर हम क्लिक करेंगे तो हमारी वेबसाइट भी ओपन हो जाएगी। तो इस तरीके से आप भी चीज़ों को डेवलप कर सकते हो, even send email to Durgesh, license and सारी चीज़ें हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि इसमें स्प्रिंग सिक्योरिटी कैसे लगाएंगे, क्योंकि ऑब्वियसली बात है हम यहाँ पे पोस्ट वाले यूआरएल्स को नहीं यूज़ कर सकते हैं, पोस्ट वाले यूआरएल्स को नहीं यूज़ कर सकते हैं, जो हम लोगों ने पब्लिकली अलाउ कर रखे हैं उन्हीं यूआरएल्स को हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग स्प्रिंग सिक्योरिटी देखेंगे कैसे यूज़ कर सकते हैं। ये, ये सारे हमारे क्या है भाई, हमारे डी टी ओज वगैरह हैं, जो स्कीमाज हैं हम लोगों ने यूज़ किया है रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करने के एंड रिटर्न करने के लिए। सो काफ़ी अच्छी चीज़ है swagger ui, इसको यूज़ कर सकते हो और अपने एपीआई की डॉक्यूमेंटेशन प्रोवाइड कर सकते हो फ्रंट एंड को। चलिए इस वीडियो में तक अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, और हाँ मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, और जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करिए हमारी कम्युनिटी में जुड़ने के लिए। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।